हेलो एवरीवन, मैं हूं ASHWANI SHARMA और हम कर रहे हैं RCC. तो RCC के अंदर आज हम करने वाले हैं बॉन्ड। तो बॉन्ड क्या होता है या फिर BOND STRESS या DEVELOPMENT LENGTH, इसके बारे में आज हम जानने वाले हैं कि ये सारा, ये सारी चीज़ें जो है हमारी, ये होती क्या है, बॉन्ड क्या है, BOND STRESS क्या है, DEVELOPMENT LENGTH क्या होती है, तो इनके बारे में आज हम देखते हैं। तो सबसे पहले वन बाय वन डिस्कस करते हैं। सबसे पहला नंबर है बॉन्ड का। तो बेसिकली बॉन्ड क्या होता है, देखो बॉन्ड आप लोगों ने सबने नाम सुना होगा, बहुत कॉमन सा वर्ड है यूज करने वाला। तो यूज डेली बेसिस पे भी हम लोग यूज करते हैं कि इन दोनों का बॉन्ड काफ़ी अच्छा है, या इसका आ, मतलब किसी भी रूप में आप इसको यूज कर सकते हो। बॉन्ड का मतलब बेसिकली क्या है, एक बंधन है बेसिकली, ठीक है, मतलब एक एडहेसिव पावर है, दोनों को बांध के रखने वाली पावर कोई भी, ठीक है। ये क्या है, रेजिस्टेंस अगेंस्ट। अगर मैं यहाँ पे अगर RCC BEAM के रिस्पेक्ट में अगर देखता हूं तो RCC BEAM के रिस्पेक्ट में, मतलब अगर इसके नजरिए से समझना चाहता हूं तो इसका मतलब क्या आता है, टेक्निकल मीनिंग क्या होगा, resistance against movement of steel in RCC beam. मतलब हमारा सपोज ये कंक्रीट है और ये STEEL है, अगर मैं STEEL को कंक्रीट के अंदर प्लेस करता हूं तो इन दोनों के बीच में ये जो मूवमेंट है, ये मूवमेंट नहीं होनी चाहिए, ये मूवमेंट नहीं होनी चाहिए। इसके, इसके लिए क्या होना चाहिए, इन दोनों का बॉन्ड मजबूत होना चाहिए, इन दोनों का जो यहाँ पर जो स्ट्रेंथ, जो दोनों को मिलाने वाली एक बंधन है, ये, ये जो बांध के रख रहा है इन दोनों को जो चीज, ये BOND STRESS या बॉन्ड, बॉन्डिंग स्ट्रेंथ जो है वो ज्यादा होनी चाहिए। बॉन्ड अच्छा होगा, दोनों अच्छे से यहाँ पर बिल्कुल चिपके हुए हैं तो इनकी आ, मतलब जो मूविंग, जो आपका STEEL जो मूव कर रहा है बेसिकली वो मूव नहीं करेगा अगर बॉन्ड अच्छा होगा तो। अगर मूव कर गया या स्लाइड कर गया तो इसका मतलब क्या हो गया, बॉन्ड टूट जाएगा। तो इसका मतलब यहाँ पे resistance against movement of steel, steel की जो मूवमेंट हो रही है उसके अगेंस्ट जो रेजिस्टेंस मुझे यहां से मिल रहा है वही क्या है, बॉन्ड। मतलब ये STEEL मेरा बाहर जाना चाह रहा था लेकिन इसने नहीं जाने दिया, तो किसने नहीं जाने दिया, मतलब जो इन दोनों के बीच की एक इन दोनों को जोड़ने वाली ताकत थी उसको हमने बॉन्ड कहा है। ये चीज क्लियर। तो जोड़ने वाली ताकत इसको बाहर लेके जाने वाली ताकत से ज्यादा थी, तभी दोनों के दोनों एक साथ हमारे यहाँ पर रुके हुए रुके हुए थे। तो उसी ताकत को, जोड़ने वाली ताकत को हमने बॉन्ड बोला है यहाँ पर, ठीक है। तो आसान भाषा में मतलब हमने समझ लिया कि बॉन्ड क्या होता है। अब देखो यार, रीजन आपका मतलब, देखो बॉन्ड मैंने बता दिया, ये भी अभी करते हैं, आसान भाषा में समझते हैं इसको एक और तरीके से, जिससे आपको ये तीनों रीजन भी समझ आ जाएंगे। सपोज मैं क्या करता हूं, एक मेरा ये हाथ है और एक हाथ यहाँ पर है। मैं क्या करता हूँ, इन दोनों हाथों को अपने दोनों हाथों को एक दूसरे से ऐसे जोड़ लेता हूँ। ये चीज क्लियर? मैंने क्या किया यहाँ पर, सपोज जोड़ने से पहले भी एक और मैंने क्या किया, जोड़ जोड़ मजबूत हो इसलिए मैंने क्या किया, पहले मैंने क्या की, फेविक्विक लेके आया, ठीक है, फेविक्विक ला के मैंने अपने हाथ पे लगा दिया, फेविकोल सपोज, फेविकोल मैंने अपने हाथ पे लगा दी, इधर लगा दी। फेविकोल के बाद मैंने क्या किया, ये दोनों हाथ इस तरह से मैंने यहाँ पर इस तरह से जोड़ दिए। अब जब मैं यहाँ से ये मैंने क्या कर दिया, यहाँ पे इस तरह से हाथ करके मैंने पकड़ के जोड़ लिए बिल्कुल एक दूसरे। अगर अगर मैं खींचूंगा तो मुझे बहुत ज़्यादा पावर लगानी पड़ेगी इन दोनों का जो बॉन्ड बीच में जो मैंने बांधा हुआ है इन दोनों को तोड़ने के लिए। बेसिकली ये जो जॉइंट बना है यहाँ पर, इसको तोड़ने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, बहुत ज़्यादा फोर्स लगाना पड़ेगा। अब ये जो मैंने यहाँ पे बॉन्ड लगाया है, या इन दोनों हाथों की यहाँ पर एक साथ जुड़ने वाली जो ताकत है, वो ताकत मुझे कहाँ से मिल रही है? जब मैं इसको खींच रहा हूं तो जो खींचने के बाद इसको रेजिस्टेंस मिल रहा है यहाँ रुकने का, ताकत मिल रही है यहाँ पर रुकने की, मेरे बाहर खींचने वाले फोर्स को जो रेजिस्टेंस मिल रहा है वो किससे मिल रहा है, इसकी ताकत से। और इसको ताकत कहाँ से मिल रही है, इसको तीन जगह से ताकत मिल सकती है। तीन जगह से मेरा जो बॉन्ड है वो स्ट्रेंथ जो है वो डिराइव कर सकता है कि तीन जगह से मेरे बॉन्ड को मजबूती मिल सकती है। कैसे, तीन का मतलब क्या क्या होंगे? एक तो हमारा होता है फ्रिक्शनल रेजिस्टेंस। फ्रिक्शनल रेजिस्टेंस का मतलब बेसिकली क्या होता है कि दोनों सरफेसेस के बीच में भी क्या होगा, आपस में रफनेस होगी, ठीक है, रफनेस होगी, यहां पर खुरदरापन होगा कुछ दोनों हाथों के बीच में, उनकी वजह से भी मैं जब इनको नॉर्मली भी ऐसे रगड़ता हूं तो मुझे कुछ यहां पर रेजिस्टेंस शो होता है। तो वैसे ही जब मैंने इनको बांध के रखा तो वो फ्रिक्शन, वो रेजिस्टेंस, वो रफनेस हमारे हाथों के बीच की, वो भी इनको रोकने में मदद करेगी। वही अगर मैं रफनेस कम कर दूं, मतलब हाथों पे सपोज ऑयलिंग लगा दूं, सपोज मैंने कोई तेल लगा लिया, नारियल का तेल लगा लिया सपोज, उसके बाद मैं करूंगा तो क्या होगा, हाथ फिसलते हैं, तो वहां पर क्या हो जाएगा, फ्रिक्शनल रेजिस्टेंस कम हो जाएगा, हाथ जल्दी जल्दी फिसलने लग जाएंगे। तो यहाँ पर क्या है, लेकिन अभी क्या है, रफ हैंड्स हैं हमारे, तो मुझे रफनेस की वजह से फ्रिक्शन भी मिलेगा। तो एक तो हमारी शक्ति जो स्ट्रेंथ है बॉन्ड की कहां से आ रही है, फ्रिक्शनल स्ट्रेंथ से। दूसरी, दूसरा मुझे कहां से मिल सकता है, इंटरलॉकिंग से। इंटरलॉकिंग का मतलब यहां पे मैंने क्या बताया, मैकेनिकल रेजिस्टेंस, फ्रिक्शनल रेजिस्टेंस हमने देख लिया, ठीक है। इसको भी अभी मैं आपको बताऊंगा STEEL के रिस्पेक्ट में करके। अभी मैं अपने हाथों का, हैंड्स का एग्जांपल रख के आपको बॉन्ड जो है वो समझा रहा हूं। इसके बाद हम STEEL में भी देखेंगे कि हमें ये सारी चीजें STEEL में कैसे देखने को मिलती हैं। सेकंड हमारा क्या, मैकेनिकल रेजिस्टेंस। मैकेनिकल रेजिस्टेंस मैंने क्या किया, इंटरलॉकिंग कर दी। अपने हाथों को मैंने इस तरह से एक हुक टाइप में बना लिया और इनको ऐसे जोड़ लिया, ताकि जब मैं खींचूंगा तो ये जो क्या करे, ये क्या करे, एक दूसरे के साथ इस तरह से फंस जाए, लॉक हो जाए। लॉकिंग की वजह से ये मूव ना कर पाए। तो ये मैंने क्या किया, मैकेनिकली मैंने खुद से ऐसी चीज करी कि इन दोनों के बीच में एक लॉकिंग, एक लॉक बन जाए, जिसकी वजह से ये मूव ना करें। ये भी क्या करेगा, इन दोनों के जोड़ को मजबूत करेगा, बॉन्ड जो है वो मजबूत हो जाएगा।
नेक्स्ट है केमिकल एडहेशन। केमिकल एडहेशन का मतलब है मैंने क्या किया, इन दोनों हाथों के बीच में एक चुंबकीय अट्रैक्टिव फोर्स मैंने किसी मटेरियल केमिकल लगा के मैंने ऐड कर दिया, जो कि मैंने किससे किया था, फेविकोल लगा के। मैंने क्या किया था, पहले अपने हाथों पे फेविकोल लगाया, उसके बाद इनको चिपकाया। तो जो मेरा, जो फेविकोल इन दोनों के बीच में लग रहा था वो क्या करेगा, एडहेशन फोर्स इन दोनों के बीच में लगाएगा। दो तरह के फोर्सेस होते हैं, आपको पता होना चाहिए, अट्रैक्टिव फोर्सेस। एक तो होता है कोहेजन, एक होता है एडहेशन। कोहेजन जो फोर्स होता है वो सेम मटेरियल के दो पार्टिकल्स के बीच का होता है। सपोज मेरे ही हा-, इसी हाथ के दो पार्टिकल हो, कहीं पे मैं बात करूं, उन दोनों के बीच में जो आपसी आकर्षिक आकर्षण वाला जो फोर्स होगा, आपसी उन इंटर, अ, मतलब उनके बीच में जो, अ, अट्रैक्टिव फोर्स होगा, ठीक है, इंटर पार्टिकल अट्रैक्टिव फोर्स जो होगा एक ही मटेरियल के दो पार्टिकल्स के बीच में, उसको कोहेजन बोला जाता है, ठीक है। अ, सोइल के अंदर जनरली हम ये टर्म यूज करते हैं कि कोहेसिव सोइल है, तो सोइल के ही पार्टिकल्स के बीच में आपस में अट्रैक्ट करने वाला फोर्स कोहेजन फोर्स हो जाएगा, ठीक है। या किसी भी मटेरियल में सेम मटेरियल होना चाहिए, उसी के दो पार्टिकल्स, उनके बीच का फोर्स कोहेसिव फोर्स। अगर मटेरियल अलग-अलग हैं, मतलब यहां पे तो मैंने सपोज दो हाथ दिखाए ना आपको, तो आप ये मान के चलो कि ये सरफेस दूसरा है, ये किसी और मटेरियल का बना हुआ है, इसलिए मैंने, मैंने जब फेविकोल ऐड किया तो वहां पर मेरा क्या हो गया, एडहेसिव फोर्स लग रहा है। एडहेसिव का मतलब दो अलग-अलग मटेरियल के बीच का अट्रैक्टिव फोर्स। दो अलग-अलग मटेरियल कैसे, सपोज, सपोज आप ऐसे मान लो एक मार्कर ये था, एक मार्कर ये था, मैंने क्या किया फेविकोल से दोनों जोड़ दिए यहां से। इन दोनों के बीच में जब मैं फेविकोल से जोड़ दूंगा तो क्या होगा, दोनों पार्टिकल, एक इस मार्कर का पार्टिकल और एक इस, इस मार्कर का पार्टिकल एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे, चिपके रहेंगे साथ में केमिकल की वजह से, तो वो एडहेसिव फोर्स हो जाएगा। तो अलग-अलग मटेरियल के दो पार्टिकल्स अगर हैं, उन दोनों के बीच का अगर अट्रैक्टिव फोर्स है तो उसको एडहेसिव फोर्स कहा जाएगा। सेम मटेरियल के दो पार्टिकल्स, उनके बीच का फोर्स अगर देखेंगे तो वो कोहेसिव फोर्स होगा। यहां पे हम बात कर रहे हैं केमिकल एडहेशन, मतलब एडहेशन है तो अलग-अलग मटेरियल के पार्टिकल्स होंगे। जैसे मैंने एक ये हाथ लिया था और एक ये हाथ लिया था, ठीक है, समझने के पर्पज से मान लो कि ये दूसरे मटेरियल का है, ये दूसरे मटेरियल का है। फेविकोल के बाद मैंने क्या किया, केमिकल एडहेशन इनके अंदर एस्टेब्लिश कर दिया, जिसकी वजह से ये पार्टिकल इसके पार्टिकल को अट्रैक्ट करेगा, खींचेगा अपनी तरफ, बांध के रखेगा, ठीक है, उसकी वजह से एडहेसिव फोर्स इन दोनों के बीच में लगती है। वो एडहेसिव फोर्स भी क्या करेगी, इन दोनों के जोड़ को मजबूत करेगी, ठीक है, इन दोनों के जोड़ को मजबूत करेगी। बॉन्ड क्या होता है, जोड़ होता है एक बेसिकली, जिसका जोड़ ज्यादा अच्छा होगा उसका बॉन्ड मतलब ज्यादा स्ट्रांग होगा, ठीक है, मतलब उसके अंदर स्ट्रेंथ ज्यादा होगी, मतलब ये सारे फैक्टर्स काम कर रहे होंगे। सपोज हमारा बॉन्ड वीक है तो हो सकता है कोई एक फैक्टर यहाँ पे काम ना कर रहा हो। सपोज मैंने थोड़ा सा वीक करना है तो मैं क्या कर सकता हूँ, केमिकल, अ, जो मैंने यूज किया था एडहेशन, एडहेशन, मतलब फेविकोल यूज किया था, फेविकोल ना यूज करूँ तो थोड़ी और आसानी से तो मेरा हाथ क्या कर जाएगा, खुल जाएगा। और आसान करना है तो जो मैंने इस तरह से इंटरलॉकिंग करी तो क्या करूँ, खोल दूं, हाथों को ऐसे चिपका के रखूं। अब क्या करेगा, आ, मेरे जब हाथों को मैं खींचूंगा बाहर की तरफ तो सिर्फ फ्रिक्शन काम करेगा इस टाइम पे, ठीक है, ये फ्रिक्शन काम कर रहा है सिर्फ। अब और भी आसान हो जाएगा। अगर इससे भी आसान करना है तो क्या कर सकता हूं, हाथ पे भी क्या करूं, ऑयलिंग कर दूं। ऑयलिंग लगा के अगर अब मैं खींचूंगा तो बिल्कुल आराम से फिसल जाएगा हाथ, तो बॉन्ड क्या हो जाएगा, बिल्कुल वीक हो जाएगा। इस तरह से हम यहाँ पर बॉन्ड जो देख रहे थे उसकी स्ट्रेंथ के बारे में हमने पढ़ा कि बॉन्ड स्ट्रेंथ बेसिकली आती कहाँ से है, ठीक है। हमने वो सब चीजें तीन जगह से डिराइव कर रही थी हमारी स्ट्रेंथ बॉन्ड, तो वो हमें यहाँ पर पता चल गई। अब यही हाथ के एग्जाम्पल से तो हमने समझ लिया, बट STEEL या कंक्रीट के BEAM में हमें ये तीनों फैक्टर्स कैसे नजर आएंगे वो देखते हैं। पहले हमने देख लिया कि बॉन्ड क्या होता है, ठीक है। बॉन्ड हमारा क्या होता है, resistance against movement of steel in RCC beam. Steel की मूवमेंट के लिए जो भी रेजिस्टेंस होगा उसको मैंने बॉन्ड बोल दिया, ठीक है। ये हमारे BEAM के रिस्पेक्ट में हो गया। रीजन का मतलब है अब हमारा बॉन्ड जो है वो आता कहां से, उसको स्ट्रेंथ कहां से मिलती है बेसिकली, ठीक है। फ्रिक्शनल रेजिस्टेंस, जो फ्रिक्शनल रेजिस्टेंस है वो हमारा कंक्रीट और STEEL के बीच का जो फ्रिक्शन है, आपसी फ्रिक्शन जो होगा, रफनेस जो होगी दोनों सरफेसेस की, वो क्या करेगी, इन दोनों को थोड़ा सा स्ट्रेंथ दे देगी बॉन्ड के अंदर। क्लियर? बॉन्ड के अंदर स्ट्रेंथ देने का हमारा एक रीजन यहां पर फ्रिक्शनल रेजिस्टेंस हो जाएगा, जो कि रफनेस हो जाएगी दोनों मटेरियल्स के बीच में, कंक्रीट और STEEL दोनों के बीच में रफनेस होगी, जिसकी वजह से हमारे मटेरियल थोड़ा जुड़े रहेंगे आपसी में, बंधन मजबूत हो जाएगा उनका, थोड़ा सा जोड़ जो होगा मजबूत हो जाएगा। नेक्स्ट है मैकेनिकल रेजिस्टेंस। मैकेनिकल रेजिस्टेंस में क्या होता है कि मैं खुद कुछ ऐसी चीज करता हूं जिसकी वजह से मुझे चीज आ, मतलब बॉन्ड की बात करता हूं तो बॉन्ड मुझे और भी मजबूत मिलता है। तो इसके अंदर मैं क्या करता हूं, खुद से यहां पर मैं खुद से हमारे रिब्स को बनाता हूं। हमारे जो STEEL बार्स होते हैं उनके अंदर आप लोगों ने देखा होगा इस तरह से, सपोज ये STEEL बार है, इसके अंदर यहां पर आप लोगों ने ये इस तरह से लाइंस देखी होंगी, ठीक है। सपोज आप लोगों ने आ, कोई भी अगर सपोज ये जैसे आप ये STEEL बार देखते हो यहाँ पर, ये आपका STEEL बार है, तो आप लोगों ने कुछ इस तरह के यहाँ पर ये इस तरह से लाइंस देखी होंगी सरिये के ऊपर। तो ये जो लाइंस होती हैं इन्हीं को क्या बोला जाता है, रिब्स। क्या बोला जाता है, रिब्स। तो मैं क्या करता हूं, इनको यहां पर आर्टिफिशियली प्रोवाइड कर देता हूं। ये क्या होंगे, रिब्स। मतलब एक तरह से मैंने क्या किया, इसके सरफेस से ऊपर थोड़ा सा मटेरियल यहां पर इस तरह से प्रोवाइड कर दिया। इस तरह से मैंने थोड़े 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 डिस्टेंस पे इसको यहां पर एक्स्ट्रा थोड़ा सा हाइट इसको दे दी मैंने सरिये की हाइट से। उससे क्या होगा कि जब हमारे यहाँ पे सपोज ये इस तरह से मैंने एक यहाँ पे दिया, एक यहाँ पे दिया, जब मैं इसको कंक्रीट के साथ प्लेस करूंगा तो कास्टिंग के टाइम पे इनके बीच में कंक्रीट भर जाएगा। कंक्रीट भर जाएगा तो क्या कैसे काम करेगा, ये आगे पीछे मूव करेगा तो क्या होगा, ये चीज एक तरह से इंटरलॉकिंग की तरह काम करेंगी।
ये इन दोनों के, ये मटेरियल जो क्या होगा, इन, इन, इन दोनों रिब्स के बीच में फंस जाएगा। ऐसे ही आगे दिया होगा इस तरह से, और भी आगे मैंने रिब्स दे रखे हैं बहुत सारे, जिसकी वजह से हमारे रिब्स की वजह से क्या होगा, कंक्रीट और STEEL के बीच में इंटरलॉकिंग हो जाएगी। जैसे इंटरलॉकिंग मैंने यहाँ पे इस तरह से ये आर्टिफिशियल ऐसे करके दिखाई थी, मतलब इंटरलॉकिंग मैंने यहाँ पे मैकेनिकली खुद से एस्टेब्लिश करी थी। ऐसे ही मैंने यहाँ पे क्या किया, STEEL के ऊपर रिंग्स टाइप मैंने यहाँ पे स्ट्रक्चर बना दिया, थोड़ा सा सरिये से ऊपर मैंने उसको उठा के हाइट दे दी, जिसकी वजह से जब कंक्रीट को कास्ट करूंगा तो उनके बीच में फंस जाएगा कंक्रीट और इंटरलॉकिंग के रूप में काम करेगा। जैसे मैंने हाथ में दिखाया था, ये इंटरलॉकिंग हमारी हो जाएगी और यहाँ पर रिब्स का काम करेंगे। तो रिब्स की वजह से हमारी रिब्स जो प्रोवाइड करते हैं हम, वो मैकेनिकल रेजिस्टेंस देते हैं। मैं बॉन्ड स्ट्रेंथ और मजबूत करना चाहता था, इसीलिए मैंने ये चीज़ प्रोवाइड करी, जैसे मैंने यहाँ पे किया था। जब मैंने इसको छोड़ दिया, ऐसे किया तो कम हो गया था स्ट्रेंथ हमारा, मतलब बॉन्ड हमारी कम हो गई थी। जब मजबूत करना था तो मैंने क्या किया, मैकेनिकल रेजिस्टेंस इस तरह से ऐसे ही सेम यहाँ पर <clears throat> provide कर दिया। नेक्स्ट है केमिकल एडहेशन। केमिकल एडहेशन का मतलब होता है, जैसे मैंने यहाँ पे समझाया था अभी फेविकोल, ठीक है, यहां पर केमिकल एडहेशन आपको देता है सीमेंट। सीमेंट के अंदर ऐसे मटेरियल, ऐसे केमिकल्स प्रेजेंट होते हैं जो कि आपके STEEL के साथ में क्या करते हैं, एडहेसिव फोर्स यहां पर उसको देते हैं। सीमेंट के अंदर जो है वो हाइड्रेशन के बाद में, हाइड्रेशन होती है सीमेंट की पानी के साथ जब वो मिक्स होती है, उसके बाद वो केमिकल्स इस तरह से रिएक्ट करते हैं कि STEEL के साथ वो क्या करते हैं, एक तरह से एडहेशन, एकदम से जैसे केमिकल हमारा, जैसे फेविकोल ने काम किया था इन दोनों को चिपकाने का, वैसा ही काम हमारा सीमेंट करती है STEEL के साथ में एक दूसरे को चिपकाने का काम। तो वो क्या करेंगे, हमारा एडहेसिव फोर्स इसको प्रोवाइड करेंगे, उन दोनों को जोड़ के रखेंगे। जैसे यहाँ पे मैंने फेविकोल से काम करवाया था, वैसे ही सेम यहाँ पर सीमेंट के अंदर प्रेजेंट पार्टिकल्स काम करेंगे। यहाँ पर हमने तीनों के तीनों जो रीजंस थे हमारे बॉन्ड को स्ट्रॉन्ग करने के, वो हमने यहाँ पर STEEL के अंदर भी देख लिए, कैसे हमें देखने को मिलेंगे। अब हमारा आता है नेक्स्ट जो टॉपिक है, टाइप्स ऑफ बॉन्ड। अब बॉन्ड भी हमारे दो तरह के होते हैं। <clears throat> जो बॉन्ड हमने, मैंने आपको बताया सिंपल, पहले तो बॉन्ड की डेफिनेशन बताई है इस तरह से कि भाई बॉन्ड हमारा सिंपल एक क्या होता है, जोड़ होता है बेसिकली। अब दो तरह के जोड़ होते हैं, मतलब दो तरह के बॉन्ड होंगे हमारे। <clears throat> Technically अगर मैं बात करूं तो दो तरह के बॉन्ड कौन-कौन से होंगे, एंकरेज बॉन्ड और फ्लेक्सुरल बॉन्ड। एंकरेज बॉन्ड जो होगा हमारा, वो बॉन्ड हमारा होता है ड्यू टू पुल, मतलब या फिर टेंशन। अगर मैं किसी भी मटेरियल के अंदर टेंशन लगाता हूं, सपोज अभी डिटेल में भी बात करेंगे इसको। आ, देखो सपोज ये सरिया था हमारा, ये मेरा क्या है कंक्रीट, ये यहाँ पे मैंने यहाँ पे प्लेस कर दिया। अब मैं इसको खींचना चाहता हूँ, खींच रहा हूँ और यहाँ पे ये क्या है नहीं खींच रहा, तो इसका मतलब यहाँ पे जो ये बॉन्ड जनरेट हुआ है मेरे खींचने की वजह से, यहाँ पर जो इसको ताकत मिल रही है, यहाँ पर ये जो रुकावट मिल रही है जो बॉन्ड की वजह से, ये बॉन्ड मेरा क्या कहलाएगा, एंकरेज बॉन्ड, जो कि मैं सपोज पुल की वजह से डायरेक्ट पुल मैंने जिसको खींचा, यहाँ पर मुझे जो ताकत दिखाई दे रही है, जो रोक रोक रही है मुझे, वो हमारी एंकरेज बॉन्ड की वजह से ही रुकावट दिख रही है। नेक्स्ट जो हमारा होता है फ्लेक्चरल बॉन्ड। <clears throat> ये बॉन्ड हमें कंक्रीट और STEEL के बीच में कब देखने को मिलता है, जब हमारे BEAM के अंदर सपोज कहीं पर जनरली वेरिएशन जो होती है हमारे BEAM के अंदर, अगर मैं बात करूं, बेंडिंग मोमेंट हमारा क्या होता रहता है, चेंज होता रहता है। BEAM के अंदर सपोज इस तरह से हमारा वेरिएशन हो रहा है बेंडिंग मोमेंट का, तो यहां पर जब मैं बेंडिंग मोमेंट देखता हूं तो कम है, यहां पर देखूंगा तो थोड़ा ज्यादा है इससे। तो ये वेरिएशन जो हो रही है बेंडिंग मोमेंट की हमारे BEAM के अंदर, इसकी वजह से ही हमारी स्ट्रेसेस भी चेंज हो जाएंगी। बेंडिंग स्ट्रेसेस जो आ रही थी वो भी क्या हो जाएंगी, कम और ज्यादा हो जाएंगी हर एक पॉइंट पर। इन्हीं डिफरेंसेस की वजह से क्या होता है, हमारे BEAM के अंदर एक बॉन्ड, एक मतलब एक्स्ट्रा एक तरह से स्ट्रेस डेवलप होती है, जिसको हम फ्लेक्सुरल बॉन्ड कहते हैं। फ्लेक्सर का मतलब भी क्या होता है, बेंडिंग। तो बेंडिंग की वजह से, डिफरेंस इन बेंडिंग मोमेंट की वजह से एक यहां पर हमें स्ट्रेस नजर आती है, जिसको हम फ्लेक्सुरल BOND STRESS भी बोलते हैं। और इस तरह के बॉन्ड को क्या बोलेंगे, फ्लेक्सुरल बॉन्ड। ठीक है, इसको देखेंगे आराम से पूरा डिटेल में कि ये कैसे देखने को मिलता है, जनरेट कैसे होगा। बेसिकली शियर शियर फोर्स की वजह से ही होता है हमारा। ठीक है, ये जो चलो आगे देखेंगे जब डिटेल में आएगा तो। अभी पहले बात करते हैं किसकी, एंकरेज बॉन्ड की। <clears throat> तो जैसे मैंने आपको अभी बताया था एंकरेज बॉन्ड क्या होगा, अगर मैंने सपोज यहां पर ये जो STEEL बार है ये कंक्रीट के अंदर प्लेस किया हुआ है और मैं यहां से इसको खींचता हूं, तो खींचने के बाद यहां पर क्या हो रहा होगा, एक स्ट्रेस जनरेट हो रही होगी, जिसको मैंने टाउ बीडी के नाम से शो किया यहाँ पे। ठीक है, ये हमारी क्या है, टाउ बीडी मतलब बॉन्ड मतलब इन डेवलपमेंट, बीडी मतलब बॉन्ड जो हमारी जो आ, क्या है ये, यहां पर हमारी जो BOND STRESS आ रही है बेसिकली, ठीक है, BOND STRESS हमारी आ रही है, उसको मैंने टाउ बीडी से रिप्रेजेंट किया है यहां पर। ठीक है, तो ये जो टाउ बीडी होगी हमारी, ये इसकी जो STEEL हमने यहाँ पे प्रोवाइड किया है उस STEEL की मैक्सिमम परमिसिबल वैल्यू से कम होनी चाहिए। अगर ज्यादा हो गई तो क्या होगा, ये सरिया यहां से खिंच के बाहर आ जाएगा। सपोज ये इस तरह से मेरा ये STEEL बार था, मैं इसको इस तरफ खींचता हूं, अगर ये इधर खींच रहा हूं मैं अपनी तरफ, बट ये खींच नहीं रहा, नहीं खींच रहा तो मतलब क्या है, स्ट्रांग है अंदर से। कैसे स्ट्रांग होगा वो भी देखेंगे। अगर सपोज यहां पर जनरेट होने वाली स्ट्रेसेस ज्यादा हो गई, ठीक है, किससे, जितनी की ये बर्दाश्त कर सकता था, तो ये क्या करेगा, टूट जाएगा, बॉन्ड टूट जाएगा। तो उसके बाद हमारा जो फेलियर हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है, और ये बाहर की तरफ मूव कर जाएगा, तो मूवमेंट जो था वो हो जाएगी, तो रेजिस्टेंस क्या हो जाएगा, खत्म। रेजिस्टेंस का मतलब तो ये था ना कि जो ये इसको रोक रहा था बॉन्ड के लिए, ठीक है, मूवमेंट के लिए, तो रेजिस्टेंस ही नहीं बचा तो मूवमेंट हो जाएगी, और मूवमेंट हो गई तो बॉन्ड फेल हो, हो जाएगा आपका। इस तरह के बॉन्ड को एंकरेज बॉन्ड कहते हैं, जो कि इस तरह से किसी सिचुएशन में हमें देखने को मिलता है, ठीक है। अब इसी बॉन्ड की हेल्प से हम एक लेंथ पढ़ते हैं, DEVELOPMENT LENGTH। DEVELOPMENT LENGTH क्या होती है हमारी? DEVELOPMENT LENGTH देखो कौन सी लेंथ होती है, the minimum length of reinforcement required to be kept in concrete so that strength of reinforcement in bond is not less than strength of reinforcement in tension. मतलब मिनिमम लेंथ होती है हमारी REINFORCEMENT की, सरिये की वो मिनिमम लेंथ, कम से कम लेंथ जो हमें रखनी चाहिए कंक्रीट के अंदर, to be kept in concrete so that strength of reinforcement in bond strength, सरिये की स्ट्रेंथ जो होगी बॉन्ड के अंदर is not less than strength of reinforcement in tension. ये जो इसको बॉन्ड वाली जो स्ट्रेंथ है वो इसकी टेंशन वाली स्ट्रेंथ से कम ना हो, कम से कम इतनी तो इसके अंदर यहां पर लेंथ जो है अंदर रखी जाती है। सपोज मैंने जैसे यहां पर आपको बताया था, मतलब आप लोगों ने सबने ये डायलॉग तो सुना ही होगा कि प्राण जाए पर वचन ना जाए, ठीक है, वही बिल्कुल यहां पर ये सरिया इसी डायलॉग को फॉलो करता है। क्लियर? ये बोलता है कि मेरे प्राण जाए पर वचन ना जाए, ठीक है, मतलब प्राण जाए मतलब प्राण कैसे जाएंगे इसके, यील्डिंग करके, ठीक है। इसकी टेंसाइल स्ट्रेसेस को भी मैं बहुत ज्यादा अगर इंक्रीज कर दूं, इसकी खुद की स्ट्रेंथ से ज्यादा कर दूंगा तो क्या हो जाएगा, यील्डिंग हो जाएगी, यहां पर खिंच जाएगा, ये फेल कर जाएगा। लेकिन अगर उतनी भी स्ट्रेस अगर मैं देता हूं ना तो तब भी ये बाहर नहीं निकलेगा इससे, मतलब खुद मर जाएगा लेकिन यहां पर कब्जा नहीं होने देगा। मतलब ये मैंने STEEL बार यहां पर, यहां पे ऐसे प्लेस किया हुआ है जब, तो मैं इसको बाहर खींचने की कोशिश कर रहा हूं, तो बाहर खींच रहा हूं जब, तो बाहर मैं किसी टेंसाइल फोर्स से खींचूंगा, वो टेंसाइल फोर्स जो होगी हमारी, वो फोर्स हमारी मैं अगर लगाऊंगा तो इस पर्टिकुलर STEEL की जो टेंसाइल स्ट्रेंथ है, टेंसाइल स्ट्रेंथ है, वो टेंसाइल स्ट्रेंथ हमारी क्या होनी चाहिए, इसकी बॉन्ड स्ट्रेंथ से कम या उसके बराबर होनी चाहिए। मतलब इसकी बॉन्ड स्ट्रेंथ इसकी टेंसाइल स्ट्रेंथ से कम नहीं होनी चाहिए। मतलब अगर मैं इसकी टेंसाइल स्ट्रेंथ सपोज, अ, मान लो 415 है, ठीक है, बात करते हैं एक एग्जांपल के थ्रू ही बात करते हैं, 415 है, मैं मैक्सिमम सपोज परमिट करता हूं 230 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर, ठीक है, एग्जांपल है सपोज।
इसकी टेंसाइल स्ट्रेंथ कितनी होगी, 230 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। मैंने इसको यहाँ पे प्लेस किया, मैंने यहाँ पे क्या किया, इसके अंदर 200 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर से इसको ताकत से मैंने खींचा और ये क्या हो गया, बाहर निकल गया। ये यहाँ पे ऐसे कंक्रीट के अंदर था और ये बाहर निकल गया। इसका मतलब क्या हो गया, ये जो बॉन्ड की जो स्ट्रेंथ थी 200 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर से भी कम थी, और इसकी तो टेंसाइल स्ट्रेंथ अभी कितनी थी, 30 और बची हुई थी, 230 तक कर सकता था। तो ये जो 200 से कम वैल्यू थी यहाँ पर बॉन्ड स्ट्रेंथ, ये इतनी नहीं होनी चाहिए। अब दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं। मैंने क्या किया, यहाँ पर ये 230 थी इसकी मैक्सिमम स्ट्रेंथ, यहाँ पे मैंने क्या किया 240 की स्ट्रेस लगाई इसके ऊपर, ठीक है, या सपोज 230 की लगाता हूं मैं, 230 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर की मैंने टेंसाइल स्ट्रेस इसको दी। ये क्या हो रहा है, ये मैंने जब खींचा इस तरह से तो ये टूट गया, मतलब ये इस तरह से खिंच जाएगा, यहां से फेल कर गया, खुद यहां से टूट गया, टेंशन में फेल कर गया, लेकिन ये इससे बाहर नहीं निकला। इसका मतलब बॉन्ड में स्ट्रेंथ इसकी टेंसाइल स्ट्रेंथ से ज्यादा थी। समझ आया अभी कि सपोज हो सकता है इसकी 250 थी सपोज, ठीक है, इसकी 250 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर थी, लेकिन इसकी क्या थी 230 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर, ठीक है। तो बॉन्ड में फेल नहीं करना चाहिए, चाहे भले ही टेंशन में फेल कर जाए। टेंशन में मैं खुद नहीं फेल होने दूंगा, क्यों? क्योंकि उतनी स्ट्रेस लगाऊंगा ही नहीं जितनी इसकी टेंसाइल स्ट्रेंथ है, और अगर उससे ज्यादा अगर मेरी या उसके बराबर की अगर बॉन्ड स्ट्रेंथ है तो वो भी ऑटोमेटिकली सेफ हो जाएगी। तो इतनी बॉन्ड स्ट्रेंथ बनाने के लिए 250 जो मैंने आपको बताया था अभी, इतनी बनाने के लिए मुझे इसके अंदर लेंथ कुछ ज्यादा अंदर तक लेके जानी पड़ेगी, सरिया जो है बहुत ज्यादा अंदर तक मुझे इसके रखना पड़ेगा। तो वो कितना ज्यादा अंदर तक मुझे कंक्रीट के सरिया रखना पड़ेगा, STEEL जो बार है वो रखना पड़ेगा, ताकि ये बाहर खींचने पर बाहर ना आए, एंकरेज बॉन्ड इसका ना टूटे, एंकरेज स्ट्रेस जो इस पे लगेगी वो हमारी क्या होनी चाहिए, इसकी स्ट्रेंथ ज्यादा होनी चाहिए, ठीक है। तो वो कितनी लेंथ होनी चाहिए हमारी, उसको हमने क्या बोला है, DEVELOPMENT LENGTH। कंक्रीट के अंदर, कंक्रीट के अंदर वाली लेंथ होती है ये, बाहर वाली लेंथ नहीं होती। इसमें बहुत कंफ्यूजन होती है बच्चों को, बाहर वाली लेंथ नहीं है भाई, बाहर चाहे इसके 3 गुना 4 गुना लगा दो, बट अंदर कम से कम DEVELOPMENT LENGTH होनी चाहिए ताकि ये बाहर ना निकले। तो कंक्रीट के अंदर कितनी लेंथ है ताकि इसकी जो टेंसाइल स्ट्रेंथ है वो हमारी बॉन्ड स्ट्रेंथ से कम या उसके बराबर हो कम से कम, ठीक है। या ऐसे बोल लो कि इसकी जो बॉन्ड स्ट्रेंथ है वो इसकी टेंसाइल स्ट्रेंथ के बराबर या उससे ज्यादा हो, ठीक है, ताकि ये हमारा जो बॉन्ड में फेल ना करे और बाहर हमारा सरिया निकलकर ना आए। समझ आया? देखो अब तो ये यहीं पे हमने पूरा डेफिनेशन के थ्रू यही चीज लिखी थी। तो उस लेंथ को, जो मिनिमम लेंथ मुझे रखनी होगी जिसपे हमारी जो बॉन्ड की स्ट्रेंथ और टेंसाइल स्ट्रेंथ बराबर हो जाएंगी दोनों, मिनिमम लेंथ उतनी हो जाएगी, इससे थोड़ी ज्यादा दे दूंगा तो स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी और भी। तो मिनिमम लेंथ हमारी क्या होती है, DEVELOPMENT LENGTH, जिसको मैंने एल डी से यहां पर रिप्रेजेंट किया है। <clears throat> तो निकालने के लिए कितनी लेंथ आएगी हमारी DEVELOPMENT LENGTH, उसको निकालने के लिए क्या करूँगा, दोनों की जो स्ट्रेंथ है बॉन्ड में और टेंशन में दोनों को बराबर कर दूँगा। अब एक चीज और यहाँ पे देखो, देखो यहाँ से फॉर्मूला देखना नहीं, रटना नहीं है अभी, ठीक है। फॉर्मूला कैसे आया, स्ट्रेंथ मैंने क्या किया, दोनों का इक्वेट कर दिया, strength in bond equals to strength in tension. अब हमारी जो बॉन्ड की जो स्ट्रेंथ आ रही है यहाँ पर, वो मुझे किससे मिलेगी, सपोज उससे पहले इसकी बात कर लेते हैं, इसके बारे में अभी पढ़ भी चुके हैं थोड़ा। तो टेंशन में जब स्ट्रेंथ आएगी तो क्या होएगी, 0.87 एफ वाई इंटू में ए एस, मतलब एरिया ऑफ STEEL. तो zero point eight, uh, zero point eight seven F Y into में area of steel pi by four into जितने डायमीटर का बार यूज किया होगा डी स्क्वायर या फाइव स्क्वायर मैंने यहाँ पे रिप्रेजेंट किया है। ये तो मेरी क्या होगी टेंसाइल स्ट्रेंथ इसकी, ठीक है, ये अभी तक हम पढ़ चुके थे। बट बॉन्ड के अंदर जब मैं स्ट्रेंथ की बात करूँगा तो बॉन्ड के अंदर यहाँ पर, यहाँ पर मुझे जो स्ट्रेंथ मिल रही है वो कितने, आ, आ, मतलब कि किस, किस स्ट्रेस और किस एरिया की वजह से मिल रही है। देखो स्ट्रेंथ जब मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ तो क्या लिख रहा हूँ, फोर्स लिख रहा हूँ कि कितनी फोर्स बर्दाश्त कर सकती है। फोर्स कैसे आएगी, स्ट्रेस इनटू एरिया। स्ट्रेस कौन सी लग रही है आपकी, टाउ इंटू बी डी। ये हमने यहाँ पे देख लिया, इस, इस स्ट्रेस को मैंने नाम दे दिया tau B D. Tau B D stress हो गई। एरिया कौन सा लूँगा अब, कौन से एरिया पे आपको ये स्ट्रेंथ जो है, ये स्ट्रेस जो है लग रही है, यहाँ पे दिख रहा है आपको, ये जो एरिया आपको यहाँ पे इसके चारों तरफ नजर आएगा, मतलब ये जो STEEL बार था इसके यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, पूरा इधर इसके सरकमफेरेंस में, पूरे सरकमफेरेंस के अंदर आपको ये पकड़ इस तरह से मजबूत नजर आएगी। तो इस पर्टिकुलर एरिया के अंदर ये जो हमारा एरिया था ये क्या है, सरकमफेरेंस है बेसिकली। और कितनी दूरी के लिए है ये, कितनी लेंथ, ये इतनी लेंथ। तो सरकमफेरेंस इनटू में लेंथ जब करूँगा मुझे पता चल जाएगा ये जो स्ट्रेस थी वो कितने एरिया पे काम कर रही थी। सरकमफेरेंस ये जो आ गई इनटू, अ, सरकमफेरेंस ये ऐसे में, और लेंथ कितनी आ गई, ये जो एल डी है हमारी। तो सरकमफेरेंस क्या होती है हमारी, पाई इंटू डी, तो पाई इंटू फाइव इंटू में एल डी, ठीक है। यहाँ पे हमारा ये क्या आ गया, एरिया आ गया। यहाँ पे जब इनको, अ, कैंसिल करता हूँ, सपोज यहाँ से क्या हो जाएगा हमारा, एक फाइव कैंसिल हो जाएगा और पाई कैंसिल हो जाएगा। जब सॉल्व करूँगा तो यहाँ से जो मेरा फॉर्मूला आएगा वो कितना आएगा, फाइव एल डी का, ठीक है। लेंथ हमने कितनी लिखी थी यहाँ पर, एल डी, तो एल DEVELOPMENT LENGTH हमारी कितनी आएगी, five into point eight seven F Y upon four tau B D. ये अगर मैं LSM की बात करता हूं तो ये फॉर्मूला बन जाएगा हमारा फाइव इंटू में point eight seven F Y upon four tau B D. यही अगर WSM की बात करूँगा, point eight seven F Y की जगह क्या आ जाएगा, सिग्मा एस टी, वही यूज करते हैं वहाँ पर हम। तो वहाँ पर सिर्फ स्ट्रेसेस चेंज हो जाएँगे, बाकी सब कुछ सेम रहता है, फिनोमिना पूरा का पूरा सब कुछ। और यहाँ पर जो मैं टाउ बी डी लेकर चलूँगा वो कितनी लेकर चलूँगा, टाउ बी डी परमिसिबल, मतलब जितनी मैं इसके अंदर परमिट कर सकता हूँ स्ट्रेस, उतनी ही स्ट्रेस के लिए मैं यहाँ पर DEVELOPMENT LENGTH को कैलकुलेट करूँगा। अब यहाँ पर टाउ बी डी परमिसिबल हमारी मैक्सिमम स्ट्रेंथ, अ, स्ट्रेस जो है बॉन्ड के अंदर, वो मैं कितनी परमिट कर सकता हूं वो मुझे पता होनी चाहिए। वो क्या होगी आपकी, अलग अलग हमारे ग्रेड के हिसाब से यहाँ पे मेंशन की गई है। सबसे पहले देखते हैं हमारी माइल्ड STEEL के लिए आपको टेबल दी गई है, ये आप याद रखना। माइल्ड STEEL और टेंशन में आपको अगर माइल्ड, ये जो मेरा सरिया है ये माइल्ड STEEL है और इसके ऊपर क्या लग रही है, टेंसाइल फोर्स लग रही है, तो इस पर्टिकुलर STEEL बार के लिए ये टेबल आपको दी गई है अलग अलग कॉन्क्रीट के ग्रेड के हिसाब से, ठीक है। देखो टाउ बीडी परमिसिबल दी गई है, LSM में जो वैल्यू मैं यूज करूंगा टाउ बीडी की, एम ट्वेंटी है तो 1.2, 1.4, 1.5 इस तरह से अलग अलग ग्रेड्स के लिए मैंने यहाँ पर वैल्यू को यूज कर लिया। अब डब्ल्यू एस सेम ऐसे WSM में हो जाएगा, ठीक है। अब ये तो मुझे किसमें दी हुई है, माइल्ड STEEL की दी हुई है। अब मैं ये भी तो हो सकता है ना माइल्ड STEEL की बजाय मैंने क्या किया, F E four one five use कर लिया, तो तब क्या करूंगा, ठीक है। F E four one five अगर यूज करता हूं तो किसी भी H Y S D C T D या फिर टी एम टी बार्स के लिए ये जो वैल्यूज आएंगी यहां पर, ये हमारी 60% इंक्रीज कर जाएंगी, ठीक है। वैल्यू हमारी क्या कर जाएगी, 60% इंक्रीज कर जाएगी जो भी वैल्यू मैं यहां से लिखूंगा। सपोज एम ट्वेंटी ग्रेड है मेरा और F E four one five का STEEL मैं यूज करता हूं, तो उस टाइम पर 1.2 की जो वैल्यू होगी वो 60% प्लस करके मैं यहां पर लिखूंगा। सपोज आप इसको ऐसे लिख सकते हो 1.2 इंटू में 1.6, 1.6 का मतलब क्या हो गया, 60% प्लस हो गई, मतलब 160% इसकी स्ट्रेंथ हो गई इसके मुकाबले में, ठीक है। मतलब आम भाषा में 60% ज्यादा इसकी स्ट्रेंथ हो गई, ये चीज क्लियर। या फिर ऐसे करो 1.2 प्लस इसका 60% निकालो और वो ऐड कर दो, सेम ही चीज है, ठीक है। इसको एक एग्जांपल के थ्रू भी समझ लेंगे, एक क्वेश्चन कर लेंगे पूरा का पूरा इस टेबल के ऊपर भी कि ये जो स्ट्रेंथ हमने यहाँ पर बढ़ाई है वो कैसे बढ़ाएंगे। अब यहाँ पर मुझे, मैंने किसमें बताई थी, अगर टेंशन आ रही है STEEL के बार में, तो वो STEEL बार में टेंशन आ रही थी तब मैंने ये स्ट्रेसेस लिखी थी। हो सकता है कि कंप्रेशन भी आ जाए, कंप्रेशन अगर आ रहा है तो तब क्या लिखूंगा, इस वैल्यू को क्या करूंगा, इंक्रीज बाय 25%, 25% से मैं यही वैल्यूज क्या कर दूंगा, अब इंक्रीज कर दूंगा। सेम वैल्यूज जो मैंने पहले हमारे H Y S D bars के लिए 60% इंक्रीज करी थी, अब वही वैल्यूज मैं क्या करूंगा, साठ, पच्चीस परसेंट और इंक्रीज कर दूंगा, ठीक है। तो ये हमारी होगी सारी स्ट्रेस के बारे में वैल्यूज। अब हमारी जो DEVELOPMENT LENGTH मैंने यहां पर निकाली है, ये यूज कहां पर होगी बेसिकली, ठीक है, ये हमें देखने को कहां मिलेगी और इसका यूसेज क्या होगा। मैंने निकाल तो ली यहां पर, बट ऐसा तो नहीं होगा कि कभी भी मैं कोई भी यहां पर सरिया जो है फंसा के उसको छोड़ दूं और कह दूं कि इसको खींचो भाई, क्या बाहर निकलता है या नहीं निकलता, हम ऐसा तो नहीं करते ना कभी। तो ये चीज प्रैक्टिकली ऐसे देखने को नहीं मिलती हमें। प्रैक्टिकली जब हम देखते हैं इसको तो हमें ये दो आ, कई दो जगह बेसिकली मेन जो आपके मेन जो कैटेगरीज बांट दी गई हैं तो वो आपको आ, जो मेन दो जगह पे देखने को मिलेगी, मतलब जहाँ पर आपकी DEVELOPMENT LENGTH जो है वो यूज होगी। ऐसे दो सिनेरियोज हैं। सबसे पहला फॉर प्रोवाइडिंग लैप। लैप अगर मैं जब देता हूं, लैप का मतलब सपोज मेरे दो सरिये हैं यहाँ पर, ये जो एक सरिया आ रहा था यहाँ पर खत्म हो गया। अब एक सरिया बहुत लंबा तो नहीं होगा कि पूरे के पूरे आ, हमारे स्ट्रक्चर के अंदर एक ही सरिया पूरा प्रोवाइड कर दूं, हो सकता है स्ट्रेंथ लेंथ हमारी लंबी हो, ठीक है। <clears throat> तो जब ज्यादा लंबा स्ट्रक्चर होता है तो क्या करते हैं हम, दो सरिये, दो क्या काफी सारे जोड़ने पड़ सकते हैं मुझे। तो काफी सारे जब मैं STEEL बार्स की लेंथ को बीच में जोड़ता हूं तो जोड़ने के बाद मुझे क्या करना होता है, एक ही STEEL की बार की तरह बिहेव करवाना है सबको, तो इन दोनों को ओवरलैप कर देता हूं इस तरह से, ठीक है। इस तरह से ओवरलैपिंग कर दी मैंने। जनरली इस तरह से नहीं करी जाती क्योंकि लोड ट्रांसफर ये क्या हो जाएगा, अदरवाइज इसेंट्रिसिटी आ जाएगी इसमें, मूवमेंट जनरेट हो जाएगा। इसको इस तरह से आ, किया जाता है। वैसे यहाँ पर तो जस्ट हमने शो करने के लिए इसको आपको बना के दिखाया हुआ है, अदरवाइज नॉर्मली ये जो है सर ये सपोज एक ऐसे हो गया और एक आपका इस तरह से आ रहा है, ये ये दूसरा इस तरह से आता है, तो इस तरह से इनको जोड़ा जाता है बेसिकली। क्लियर? तो ये हमारा क्या हो गया, अब ये इधर से ही लोड आ रहा था और इधर ही ट्रांसफर हो गया, ठीक है। तो वो जस्ट दिखाने का पर्पस है और कुछ नहीं, प्रोवाइड इस तरह से ही किया जाता है जैसे मैंने अभी शो किया। तो लैप के लिए जब मैं किसी भी दो सरिये को एक दूसरे के साथ में जोड़ता हूं तो इन दोनों को क्या करता हूं, कभी भी यहां से नहीं जोड़ता, ऐसे क्या करता हूं, कुछ लेंथ इसकी और इसकी इन दोनों के ऊपर जो होगी यहां पर प्रोवाइड कर दूंगा, ताकि ये दोनों यहां पर क्या करें, एक दूसरे का लोड जो है ट्रांसफर आसानी से कर सके, ठीक है। इसका इसके ऊपर लोड जो है इजीली ट्रांसफर हो जाए और ये सिंगल यूनिट की तरह काम करे। तो मुझे कम से कम कितनी लेंथ यहाँ पर प्रोवाइड करनी पड़ेगी ताकि ये यहाँ पर बाहर की तरफ इस तरह से ना खींचे। सपोज मैं टेंशन दे रहा था और मैंने सपोज यहाँ पर कम दी, इतनी दे दी, तो ये तो इधर इसको खींच के ले जाएगी टेंशन, ठीक है। इसके ऊपर तो इसने मतलब ट्रांसफर नहीं कर पाया ये, तो ये लेंथ हमारी कम से कम इतनी होनी चाहिए ताकि ये इस तरह से खींचने पर खींचे ना, सरिया हमारा टूट जाए बट ये चीज यहां से ना खींचे, जैसे कि यहां पर हुआ था। क्लियर? तो ये हमें यहां पर देखने को मिलता है इसका प्रैक्टिकल एप्लीकेशन। जब भी मैं कहीं पर लैपिंग करता हूं, लैपिंग ऑफ STEEL बार्स, ठीक है, या इसी को लैप स्प्लाइसिंग भी कहा जाता है, लैप स्प्लाइसिंग भी इसी को कहा जाता है, ठीक है। जब भी दो सरिये को मैं एक दूसरे के साथ जोड़ता हूं लोड ट्रांसफर करने के लिए, छोटी लेंथ होती है उसको आगे कंटिन्यू करने के लिए मुझे जोड़ना पड़ेगा, वहां पर मुझे कितनी लेंथ कम से कम एक दूसरे के ऊपर रखनी है ताकि वो सिंगल यूनिट, यूनिट की तरह काम करे और फेल ना करे, उनका बॉन्ड जो है वो टूटे ना।
वो कम से कम DEVELOPMENT LENGTH जितनी तो होनी ही चाहिए इनकी लैपिंग की जो लेंथ है, ये लैप लेंथ। ये चीज क्लियर सबको? और अब लैपिंग के बारे में बात कर रहे हैं तो एक दो इनके भी पॉइंट्स यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। लैप स्प्लाइसिंग जो है हमारी यहाँ पर, ये जो लैपिंग हमने की है ये हमारी यूज नहीं करी जाती अगर हमारे बार्स का डायामीटर 36 एमएम से ज्यादा हो जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये आपका, ऑब्जेक्टिव, अ, पेपर्स के अंदर आपका बहुत बार पूछा गया ये क्वेश्चन, ठीक है, कि lap splicing is not done when, uh, diameter of bar is more than 36 mm, 24 mm, 18 mm, इस तरह से एग्जांपल करके आपको, अ, ऑप्शंस दे देंगे और क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। तो 36 एमएम से बड़ा अगर डायामीटर आपका हो जाता है उस कंडीशन में हम लैप स्प्लाइसिंग नहीं करते। उस टाइम पे ये चीज हमारी इतनी इफेक्टिव नहीं रहती लोड ट्रांसफर करने के लिए, फिर हम जनरली वेल्डिंग करते हैं, ठीक है। तो वेल्डिंग, अ, वेल्ड स्प्लाइसिंग करी जाती है उस टाइम पर। तो और नेक्स्ट जो हमारा पॉइंट है वो क्या है, minimum lap length for bar in compression. जो हमारे बार्स कंप्रेशन में होंगे, सपोज इनके ऊपर अभी तो मैंने इस तरह से यहां पर क्या दिखाई हुई है, सपोज इधर हमारा कोई भी यहां पर क्या है, आ, टेंशन में आ रहा था बार, इधर से भी मैं इसको खींच रहा था और इधर से भी खींच रहा था, तो ये क्या हो गया टेंशन में। बट हो सकता है इधर से भी यहाँ पे कंप्रेशन दे रहा हूं मैं और इधर से भी इसको कंप्रेस कर रहा हूं। उस टाइम पे जो हमारी मिनिमम लैप लेंथ होगी बार्स की वो कितनी होनी चाहिए, कम से कम 24 टाइम्स ऑफ डायामीटर, 24 टाइम्स डायामीटर के लैप लेंथ हमें रखनी पड़ेगी उस कंडीशन के अंदर। ये चीज क्लियर सबको? ये सिंगल सिंगल, अ, आपके जो, अ, मतलब एक तरह से क्वेश्चंस है ना, ये हर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, ये सारे के सारे जो सिंगल सिंगल वैल्यू के क्वेश्चन है, फैक्चुअल डेटाबेस क्वेश्चन इन्हीं को बोलते हैं कि इसकी लेंथ कितनी होगी, उसकी लेंथ कितनी होगी, ये कितने डायमीटर पे होगा, वो कितने डायमीटर का होगा। ये सारे क्वेश्चन एसएससी JE के और स्टेट लेवल के जो JE के एग्जाम्स होते हैं आपके बहुत फेवरेट रहते हैं, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर पूरा ये DESIGN तो करवा नहीं सकते आपसे एक नंबर दो, दो नंबर में ऑब्जेक्टिव के अंदर क्या रहा उनके पास पूछने के लिए, यही चीजें बची हैं। तो ये चीजें बहुत ध्यान से सुना करो आप, क्योंकि ऑब्जेक्टिव में बहुत काम आती हैं ये। <clears throat> तो 24 टाइम्स ऑफ डायमीटर। अगर हमारा एक और कंडीशन आती है, अगर डिफरेंट डायामीटर्स यूज किए जाते हैं लैपिंग के टाइम पे, सपोज ये डायामीटर मेरा सपोज 28, अ, एम एम का है और ये हमारा 20 एम एम का है, तो ये एक मोटा, अ, सरिया है, एक क्या है पतला सरिया। उस टाइम पे जब मैं ओवरलैपिंग करूंगा, ओवरलैपिंग करते टाइम मुझे डायामीटर किसका लेना पड़ेगा यहाँ पर, तो डायामीटर जो लैप लेंथ होगी हमारी as per smaller diameter bar, जो 20 एम एम का जो सरिया था 20 एम एम के सरिये को लेकर ही मैं लैप लेंथ को कैलकुलेट करूंगा यहां पर। क्लियर? ये चीज सबको समझ आनी चाहिए। जो लैप लेंथ मैं निकालूंगा छोटे डायमीटर को लेकर निकालूंगा। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के बहुत बहुत फेवरेट क्वेश्चन हैं ये, ठीक है। <clears throat> अब एक तो यूसेज मैंने ये देख लिया DEVELOPMENT LENGTH का कहां पर, जब मैं लैपिंग करता हूं। दूसरा जो यूसेज है मुझे कहां देखने को मिलेगा, जो कि मोस्ट वाइडली आपको देखने को मिल सकता है, ठीक है। दोनों ही वैसे तो खैर आप जब, अ, स्ट्रक्चर बनाते हो और आप जब यहाँ पर REINFORCEMENT बना अपने डालते हो किसी स्लैब के अंदर, COLUMN के अंदर, FOOTING के अंदर, कहीं पर भी, तो लैपिंग की भी जरूरत आप लोगों को पड़ती है, क्योंकि इतने बड़े, अ, इतने बड़े-बड़े आपके सरिये जो है वो आपको मिलते नहीं है, तो आपको कहीं ना कहीं पर ओवरलैपिंग तो करनी ही पड़ती है। <clears throat> कॉलम्स में तो आप लोग जनरली आमतौर पर उनमें तो करनी ही पड़ती है, ठीक है। इतना बड़ा सरिया तो मिलेगा नहीं आपको, तो हर बार, अ, लेंटर डालने के बाद क्या करते हैं, ओवरलैपिंग करी, करी जाती है, ठीक है। हर कास्टिंग ऑफ स्लैब के बाद में ओवरलैपिंग करी जाती है कॉलम्स के अंदर, ठीक है। और बाकी जगह भी आपको देखने को मिलेगी। उसके अलावा हम कहाँ पे देखने को, अ, देख सकते हैं इसको, एट जंक्शंस। जंक्शन का मतलब जहां पे कोई भी दो चीजें मिल रही हो, जंक्शन उसको कहा जाता है। अब कोई किसी भी तरह का जंक्शन हो सकता है आपका। सपोज BEAM और COLUMN का जंक्शन है, एक ऐसा पॉइंट है जहां पर आपका COLUMN और BEAM ये दोनों आके मिल रहे थे, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो जंक्शन है, यहाँ पे भी मुझे इसी DEVELOPMENT LENGTH का यूसेज देखने को मिल सकता है। कैसे देखूंगा वो देखो। सपोज ये मेरा यहाँ पर ये क्या है, ये COLUMN था, इस COLUMN के अंदर ये BEAM आकर मिल रहा है। तो जब मैं REINFORCEMENT करता हूं, जब मैं इसके अंदर लेइंग करता हूं, जब सरिया यहां पर डालता हूं, उस टाइम पर जब मैं यहां पर REINFORCEMENT करूंगा तो जो मेरा यहां पे मैंने मेन STEEL बार्स दिए थे, मेन STEEL बार मैंने यहाँ पे दिया था जो, ठीक है। अब सपोज इसके अंदर ये हमारा एएसटी मैंने ऊपर की तरफ दिखाया हुआ है, सपोज ये हमारा कैंटिलीवर BEAM था, कैंटिलीवर BEAM में क्या होगा, टेंशन ऊपर की तरफ आएगी और नीचे की तरफ कंप्रेशन आएगा, इसलिए मैंने एएससी इधर और एएसटी ऊपर दिखाया है, तो वो कंफ्यूज मत होना कि ये उल्टा दिखाया हुआ है, ठीक है। वो कैंटिलीवर BEAM भी हो सकता है, इसीलिए दिखाया हुआ है, हो क्या सकता है, होगा ही, क्योंकि ऊपर टेंशन और नीचे कंप्रेशन उसी में ही आएगा, ठीक है। तो अब यहां पर देखो, यहां पर मैंने क्या किया, ये COLUMN था और ये BEAM था, यहां पर जब मैं, अ, REINFORCEMENT करूंगा तो ये जो मेरा मेन REINFORCEMENT, सपोज मेरा एएसटी जो मैं यहां पर प्रोवाइड कर रहा था, मेरा सरिया मैंने यहां तक डाल दिया। अब जब यहाँ पे सपोर्ट या COLUMN आएगी, COLUMN आने के बाद मैंने यहाँ पे इसी को, ये BEAM तो खत्म हो गया, तो ये नहीं है कि मैं अपना जो सरिया मैं लेके आ रहा था वो यहीं तक दूंगा, आगे COLUMN आ गया तो उसको छोड़ दूंगा, ऐसे नहीं किया जाता कभी भी। क्या किया जाता है कि इसी, अ, पर्टिकुलर STEEL बार को मैं कंटिन्यू करता हूं और यहां तक प्रोवाइड करता हूं। क्यों करना जरूरी है ये मुझे देखो, ये बेसिकली एंकरिंग ही करी हुई है मैंने और कुछ नहीं है कि इसको एक तरह से हुक की तरह फंसा दिया मैंने, ठीक है। बट यहां पर उसको उस वे में नहीं समझा जाएगा, क्यों? क्योंकि यहां पर हम क्या बोल रहे हैं, ये जो मैंने यहां पर डॉटेड पोर्शन दिखाया है ये क्या है, ये हमारा क्रिटिकल सेक्शन है। यहां पर क्रिटिकल सेक्शन है हमारा, किसके लिए, बेंडिंग मोमेंट का क्रिटिकल सेक्शन है बेसिकली। और जब भी बेंडिंग मोमेंट का क्रिटिकल सेक्शन होगा तो हम क्या करते हैं, length on either side of critical section for bending moment should not be less than L D. Bending moment का क्रिटिकल सेक्शन का मतलब यहाँ पे सपोज हमारा बेंडिंग मोमेंट साइन चेंज कर रहा होगा या जीरो हो रहा होगा या प्लस माइनस में चेंज हो रहा होगा। इस तरह की जब कंडीशंस आती हैं तो बेंडिंग मोमेंट के क्रिटिकल पॉइंट के लिए हम क्या करेंगे, इसके लेफ्ट साइड में भी और राइट साइड में भी क्या करेंगे, DEVELOPMENT LENGTH से कम लेंथ हमें नहीं रखनी, कम से कम उतनी लंबाई तो सरिये की छोड़नी ही छोड़नी है ताकि वो सेफ रहे। कैसे रहे, यहां से मैंने क्या किया, इससे इधर भी कम से कम, अ, एल डी लेंथ तो मैंने रखनी ही है, ज्यादा मैं रख भी सकता हूँ, जितनी लंबाई होगी उसके हिसाब से मैं ज्यादा भी कर सकता हूँ कम से कम, बट मुझे इतनी तो रखनी ही पड़ेगी यहाँ पर, ठीक है। इसके बाद COLUMN के अंदर जो मैंने दिया है पोर्शन वो भी मेरा कम से कम हमारा यहाँ पर इतना तो होना ही चाहिए, बट इसकी कंडीशन के हिसाब से वो जो मेरा पोर्शन है वो कितना होना चाहिए, L D plus ten times diameter. जो यहाँ पर लेंथ थी हमारी DEVELOPMENT LENGTH प्लस जो सरिया यूज किया मैंने उसके दस टाइम डायमीटर के, ये मतलब DEVELOPMENT LENGTH से भी ज्यादा लेंथ मैंने यहाँ पर प्रोवाइड करी है ताकि ये इसको प्रॉपरली हेल्ड कर सके, ठीक है। अदरवाइज कंक्रीट हमारा यहाँ से, आ, वो बाद में करेंगे डिस्कस, ठीक है। बस हमें यहाँ पर, अ, क्या पता होना चाहिए कि यहाँ पे हमारी DEVELOPMENT LENGTH क्या होनी चाहिए, इत, अ, इससे DEVELOPMENT LENGTH से ज्यादा सरिया मुझे इसके अंदर प्रोवाइड करना है, कितना, L D plus ten five, इससे कम नहीं होनी चाहिए ये वाली लेंथ हमारी, ठीक है। क्यों, क्यों नहीं होनी चाहिए, सेम रीजन यही वाला आ जाएगा, ठीक है। जान जाए पर वचन ना जाए, प्राण जाए पर वचन ना जाए, सेम हमारा यहाँ पे हो जाएगा, सेम इस वाली कंडीशन में हो जाएगा हमारा। यहाँ पे ये भी हमारा कितना होना चाहिए, L D plus ten times of phi. ये मैंने क्यों दिया, for reversal of stresses. Reversal of stresses का मतलब होता है अगर कभी किसी इमरजेंसी की वजह से या किसी भी रीजन की वजह से हमारे स्ट्रेसेस का नेचर बदल जाए, नेचर बदल जाए मतलब, अ, थोड़ा बहुत कंप्रेशन टेंशन जो है वो चेंज हो जाए, शिफ्ट हो जाए किसी ऐसे लोडिंग पैटर्न की वजह से, ठीक है, उसके टाइम पे भी मेरा BEAM या मेरा जो स्ट्रक्चर है यहां पर बिल्कुल सेफ रहना चाहिए, ठीक है। आर्टिफिशियली भी कोई स्ट्रेस अगर लगाई जा रही है जिसकी वजह से नेचर चेंज हो रहा है स्ट्रेस का, कंप्रेसिव, कंप्रेसिव, कंप्रेसिव क्या किसमें चेंज हो रही है, टेंसाइल में, और टेंसाइल कंप्रेसिव में, उस टाइम पे भी हमारा मेंबर सेफ रहना चाहिए एटलीस्ट कुछ वैल्यू तक तो, ठीक है। इसीलिए हमने यहां पर इतनी लेंथ यहां पर अंदर प्रोवाइड करी है। तो अगर किसी ने REINFORCEMENT होती हुई देखी होगी ना, सरिया डलता हुआ देखा होगा कभी कास्टिंग के टाइम पे या जब घर बनता है, तो उन लोगों को पता चल रहा होगा यहाँ पे कि हाँ वहां पे इस तरह से ही वो REINFORCEMENT जो है वो करते हैं, ठीक है, बार्स को इसी तरह से बेंड करते हैं। एक तो जंक्शन हमने यहाँ पे ये देख लिया भाई। दूसरा जंक्शन क्या हो सकता है, फाउंडेशन और COLUMN का जंक्शन, मतलब नीचे की तरफ हमारा जो COLUMN जा रहा है ये प्लस नीचे जो फाउंडेशन थी उसके बीच में, यहाँ पे इनके बीच में भी तो एक जंक्शन मिलेगा ना। इस तरह से ये COLUMN आ रहा था ऊपर से और ये हमें FOOTING, FOOTING या फाउंडेशन हमें नीचे मिल गई। <clears throat> इसके टाइम पे हमें कितनी लेंथ रखनी चाहिए। यहाँ पे ये जो हमारे STEEL बार्स आ रहे थे, ये ये जो हमारे आ रहे थे, ये मेन REINFORCEMENT आ रही थी, इसको मैं नीचे तक लेके आ गया, नीचे तक। और ये मैंने यहाँ पे क्या प्रोवाइड किए हुए हैं, स्टिरप्स हैं ये, ठीक है, छल्ले जो देते हैं हम। तो यहाँ पे अब जब ये FOOTING के अंदर एंटर कर जाएगा तो ये लेंथ हमारी कितनी कम से कम इसके अंदर मुझे यहाँ पे रखनी है, ठीक है, वो लेंथ हमारी DEVELOPMENT LENGTH से कम नहीं होनी चाहिए, इधर भी और इधर भी, ये ठीक है। इस तरह से आपको पता होना चाहिए ये चीज। और इसके अंदर एक चीज और आपको ध्यान रखने वाली है जो कई बार पूछ लिया जाता है, डायग्राम शो करके आपसे सेक्शन नंबर वन टू थ्री फोर ऐसे मार्क करके ये पूछ लिया जाता है which of the following is critical section for column. Column के अंदर इस तरह से COLUMN FOOTING जंक्शन आपको दिया होगा, फाउंडेशन COLUMN का जंक्शन दिया होगा और पूछा जाएगा कि आपके COLUMN के लिए क्रिटिकल सेक्शन कौन सा है, मतलब कहां पे मुझे COLUMN को सेफ करना है। बेसिकली क्रिटिकल सेक्शन का मतलब यही होता है, वहां पर वो चीज क्या है, अनसेफ है। क्रिटिकल का मतलब आप यही मान के चलो कि वैसे तो इंपॉर्टेंट मतलब होता है क्रिटिकल का, इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि वहां पर वो अनसेफ है, उसको मुझे सेफ करके चलना है। तो ऐसा क्रिटिकल सेक्शन आपको कहां मिलेगा, COLUMN के लिए जो होगा वो ये वाला होगा, ठीक है। सपोज ये हमारा, मैं नाम देता हूं इसको वन वन, सपोज ये हमारा वन वन सेक्शन जो है, ये वन वन सेक्शन हमारा COLUMN के लिए क्या है, क्रिटिकल। और ये जो to two section, to to, और ये जो, ये भी आप टू टू ही मान लो, क्योंकि दोनों के दोनों आपके क्या है, फाउंडेशन के लिए आपके क्रिटिकल सेक्शन है। तो ये जो सेक्शन है यहां पर, ये सेक्शन फाउंडेशन के लिए क्रिटिकल है और ये सेक्शन COLUMN के लिए क्रिटिकल है। ये चीज क्लियर। अब यहां पे मैंने इसको DEVELOPMENT LENGTH प्रोवाइड करी है, ठीक है, मतलब कम से कम लेंथ जो ये होगी DEVELOPMENT LENGTH होगी हमारी। ये किसके लिए दी मैंने, ये जो लेंथ दी है ये मैंने इस COLUMN के लिए दी है, क्योंकि ये COLUMN का क्रिटिकल सेक्शन था। मैंने यहां से इसको क्रिटिकल लेंथ सेक्शन की वजह से मैंने क्या किया, DEVELOPMENT LENGTH इसको कम से कम आगे खींच के चलूंगा ताकि ये यहां से फेल ना करे। क्यों फेल क्यों करता, यही चीज रीजन, प्राण जाए पर वचन ना जाए, ठीक है, बाहर नहीं निकलना चाहिए सरिया हमारा, ठीक है, ठीक है, चाहिए फेल कर जाए। और यहां पे मैंने ये क्या किया, ये जो REINFORCEMENT मैंने दी हुई है FOOTING के अंदर, ये REINFORCEMENT भी मेरी क्या होनी चाहिए, ये FOOTING के क्रॉस सेक्शन की वजह से मैंने दी है कि ये क्रिटिकल सेक्शन था हमारा, इसके इधर मुझे क्या देना था, DEVELOPMENT LENGTH से कम से कम, आ, मतलब कम से कम लेंथ मुझे DEVELOPMENT LENGTH के जितनी, इतना सरिया तो मुझे यहाँ पर देना ही देना था। इसके इधर भी एज इट इज हमें DEVELOPMENT LENGTH के बराबर का STEEL बार यूज करना था, इसलिए मैंने यहाँ पर यूज किया है। बाकी डिस्ट्रीब्यूशन बार्स वगैरह हैं वो आगे देखते हैं कि क्या चीज होती है, अभी हमने पढ़े नहीं है वो, ठीक है, तो उनके बारे में जानते नहीं है। तो यहाँ पे हमें पता चल गया कि DEVELOPMENT LENGTH इसके अंदर हमें कहाँ देखने को मिलेगी, कम से कम लेंथ हमें सरिये की उतनी तो रखनी है, उससे ज्यादा रख सकता हूं मैं, ठीक है, उससे ज्यादा रख सकता हूं, कम नहीं रखनी बट मुझे।
कैंटिलीवर के अगर केस में देखता हूं मैं, सपोज ये मैंने यहाँ पे बना के भी दिखाया, कैंटिलीवर BEAM है हमारा, तो ये ऊपर की तरफ देते हैं हम STEEL, क्यों? क्योंकि ऊपर की तरफ टेंशन आती है। तो ये जो STEEL बार मैं देता हूं यहाँ पर, वो मुझे मैं इस तरह से देता हूं, ठीक है। ये इधर जो मैंने दिखाई हुई है ना, ये फिक्स्ड सपोर्ट है, ये मतलब आपकी दीवार के अंदर गया हुआ है, ठीक है। यहाँ पर आपका फिक्स्ड सपोर्ट है, ये दीवार के अंदर, मतलब दीवार मतलब आपका जो स्ट्रक्चर है यहाँ पे फिक्सिटी के अंदर, फिक्स्ड आपके सपोर्ट के अंदर है यहाँ पर आपका BEAM. इसी सरिये को आप क्या करोगे, इस तरह से एक्सटेंड करके यहाँ पर प्रोवाइड करते हो। तो ये जो लेंथ है आपकी DEVELOPMENT LENGTH से कम नहीं होनी चाहिए, इसकी यहाँ से सपोर्ट से DEVELOPMENT LENGTH अंदर नहीं होनी चाहिए। ये इसीलिए मोड़ी हुई है क्योंकि ज़्यादा सपोज गहराई नहीं है हमारे सपोर्ट की, तो बट फिर, फिर भी मुझे क्या करना है, इतनी लेंथ तो देनी थी, इसलिए मैंने क्या किया, इस तरह से मोड़ के इसको प्रोवाइड किया यहाँ पे। क्लियर? अगर जगह नहीं है तो इस तरह से मोड़ के प्रोवाइड कर सकता हूँ, जगह अगर है तो पूरी सीधी की सीधी भी दे सकता हूँ। और इससे इधर भी हमारा क्या होना चाहिए, DEVELOPMENT LENGTH से कम लेंथ नहीं होनी चाहिए सरिये की, अगर ज़्यादा है तो ज़्यादा ही देना पड़ेगा मुझे। और ये हमारा क्या क्रिटिकल सेक्शन है हमारा बेंडिंग मोमेंट के लिए, और मैंने बताया था बेंडिंग मोमेंट के क्रिटिकल सेक्शन के लेफ्ट में और राइट में दोनों साइड हम क्या करते हैं, DEVELOPMENT LENGTH से कम लेंथ, ज़्यादा लेंथ हम देते हैं, कम लेंथ मुझे नहीं रखनी सरिये की। ये चीज़ क्लियर। इसके आगे अभी तक हमने पूरा पूरा डिस्कस किया कि एंकरेज बॉन्ड क्या होता है, फ्लेक्सुरल मतलब अभी आगे डिस्कस करेंगे। एंकरेज बॉन्ड की बाद हमने क्या देखा, DEVELOPMENT LENGTH क्या होती है, DEVELOPMENT LENGTH कहाँ कहाँ देखने को मिल सकती है हमें, अलग अलग जंक्शंस के बारे में हमने पढ़ा, यहाँ पे टाउ बीडी की वैल्यू के बारे में पढ़ा, ठीक है। तो इसके आगे देखते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर इसी टॉपिक को आप मतलब करेंगे कंटिन्यू। तब तक के लिए पढ़ते रहो और बढ़ते रहो। Thank you.